असलाम वालेकुम दोस्तो, मेरा नाम है वाकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी दोस्तों, बच्चों की बात करें, तो मासूम बच्चे हर किसी को पसंद होते हैं यह अपने क्यूट हडिकतों से हर किसी का दिल जीत लेते हैं वैसे तो आप सब ने बहुत से बच्चों को देखा होगा लेकिन आज किस वीडियो में मैं आपको दुनिय में आज तक पैदा होने वाले सबसे अंजूजूल किड्स के बारे में बताने जा रहा हूँ तो शुरू करते हैं अपना काउंट डाउन सबस्क्राइब करें हैदर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए जैकसन बूल दोसों वैसे तो दुनिया में बहुत से अंजूजूल और अबनार्मल किड्स पाए जाते हैं लेकिन इस जैसा वीर्ड चाइल्ड आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा ये 2015 में पैदा हुआ था जब ये पैदा हुआ था तो इसके सर का आदाइसा बिलकुल फ्लैट था ऐसा रगता था जैसे इसका आदा सर किसी ने काट दिया हूँ असल में ये एक बहुती रियर कंडिशन होती है इस बिमारी में बच्चे का सर पैदाईशी तोर पर आदा होता है इसकी ये बिमारी इसके ब्रेन को भी ग्रोव करने से रोग देती है ज्यादा तर ऐसी कंडिशन वाले बच्चे पैदा होने से थोड़ी दिर बाद ही मर जाते है लेकिन जैक्सन उन सब बच्चों से बिलकुल अलग है ये एक बहुती स्ट्रॉंग और ब्रेव किड है इस वक्र इसकी उमर तकरीबन 6 साल है लेकिन इसके जिसम और ब्रेव की बिलकुल भी ग्रोथ नहीं होती ये पिरन्ट्स हर वक्त इसे उठा कर रखते हैं जब ये पैदा हुआ था तो डॉक्टर्स का कहना था कि ये बच्चा कभी भी नहीं बोल पाएगा क्योंकि इसकी ब्रेन ग्रोथ नहीं हो सकती लेकिन इसने इन सब बातों को गलत साबत कर दिया ये अपने पिरन्ट्स को बोलाता भी है और इवन इन्हे आई लव यू भी बोलता है ये बच्चा वाके ही में बहुत अंज्यूजवल है कारलोटी गार साइट दोस्तों हम सब लोग नॉर्मल रूटीन में ऐसे बहुत से लोगों को देखती है जिनकी कद आम लोगों के मकाबले में काफी चोटे होते है इसलिए हमें इन लोगों को देकर ज्यादा खैरत नहीं होती लेकिन अब जिस बच्ची के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इससे देकर आप शौक हो जाएंगी ये जो बेबी गल आप दिख रहे हैं इसका नाम कारलोटी है और ये 2007 में पैदा हुई थी इसे वर्ल्ट टाइनस्ट गल का नाम भी दिया गया है जब ये पैदा हुई थी तो इसका कद सिर्फ आठ इंच था और इसका वजन हाफ केजी से भी कम था इसे पिदाशी तोर पर एक बहुत ही अंजूजल डिजीज थी जिसे प्रमोडियल डर्फिसम कहा जाता है इस बिमारी में बच्चे की ग्रोध बहुत ही आइस्ता होती है जयाता तर इस केसमें तो बच्चे जिंदा ही नहीं बच्टे कारलोटी के बारे में भी डॉक्टर्स का कुछ ऐसा ही कहना था कि ये जदा से जhelm एक साल तक जिंदा रह सकती है लेकिन इसने डॉक्टर्स की बात को गलत साबत कर दिया ये लड़की बारा साल तक जिन्दा रही थी साथ साल की उमर में ही इसने रेगुलर स्कूल जाना शुरू कर दिया था इस वकत इसका कद तकरीबन दो फुट था और वजन चार के जी था कारलोटी एक बहुत ही जहीन और एक्टिव बच्ची थी लेकिन अनफॉशनेटली जून 2019 में इसकी टेथ हो गई थी एनिवे जो भी हो ये बच्ची रियली बहुत ब्रेव थी इवान फासियानों दोसों ये जो लड़का आप दिख रहे हैं इसका नाम इवान है इसकी उमर 5 साल है और ये यूएस में रहता है ये पैदाशी तोर पर एक जेनिटिक डिजीज का शिकार है इस बिमारी का नाम हारले कुईन इक्थोसियस है ये बिमारी डिरेक्ट इंसानी स्किन को मतासर करती है जब कोई बच्चा इस बिमारी में पैदा होता है तो इसकी स्किन पैदाश के वक्ती बहुत ज़दा हार्ड और थिक होती है इसकी बॉड़ी का जातर हिस्सा स्किन से ढखा होता है ये स्किन बड़ी-बड़ी प्लेट्स की शकल में होती है जिसकी अंदर बहुत जल्ड क्रैक्स भी पढ़ जाते है इसकी विज़ा से बच्चा हर वक्त बहुत ज़दा तकलीफ का शिकार रहता है इवान के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था इसकी स्किन नॉर्मल स्किन के मुकाबले में दस गुना तिरी से ग्रो कर रही है इसके पेरंट्स इसे बहुत ज़दा नेलाते हैं तक इसकी ओर स्किन रिमूव हो सके और इसकी जगा नई स्किन आ सके इसके इलावा इस बच्चे की बॉड़ी को हर वकत क्रीम्स और लोशन से कवर करके रखना पड़ता है ताकि ये हर वकत आयली रहे अगर इसमें हलका सभी क्रैक पड़ जाए तो स्किन पटने का खतरा होता है और बॉड़ी में बहुत ज़दा इंफेक्शन भी हो सकता है इवान का जिसम बहुत जल्दी ओवर हीड़ भी हो जाता है जिसकी वज़ा से इसे शदीद जलन और पेन भी होता है अनफॉटनेटली इस अजिब गरी बिमारी का कोई इलाज नहीं है ये डियली बहुत अन्जूजूल है फू वेंगॉई दूसों ये बात हो हम सब जाते है कि जिराफ की गर्दन बहुत ज़दा लंबी होती है हमें इसे देखर बिलकुल भी अजीब नहीं लगता क्योंकि सारे जिराफ ऐसे ही होते है लेकिन क्या हो अगर ऐसा ही कुछ हमें किसी इनसान में देखने को मिल जाए सुनने में तो ये बात अन्बिलिवेबल लगती है लेकिन चाइना में एक ऐसा लड़का मौजूद है जिसकी गर्दन आम इनसानों की गर्दन से तीन गुना ज़्यादा लंबी है इसका नाम फू वेंगौई है और ये बेजिंग में रहता है इसकी उमर 15 साल है असल में ये लड़का स्पाइनल डेफ्रोमिटी का शिकार है इस वज़ा से इसकी रिड़की हड़ी बहुत ज़दा लंबी हो गई है इस बेमारी में इनसान के जिसन के आउसा मसलन हाथ और पौम वगएरा की एक्स्ट्रा ग्रोथ होना शुरू हो जाती है इस लड़के को ये बेमारी पैदाशी तोर पर है इसकी सिर्फ गर्दनी नहीं बलकि उन्लियां भी बहुत ज़दा लंबी है ये हर वकत शदीद दर्द का शिकार रहता है इवन कि ये प्रॉपरिली वाग भी नहीं कर सकता 2015 में चाइनीज चैरिटी सेंटर ने डूनेशन अकटी करके इसकी सर्जरी करवाई थी इसमें आपरेशन के जरीए इसकी आदी गर्दन रिमूफ कर दी गई थी लेकिन अभी भी इसकी गर्दन नॉर्मल इनसानों के मुकाबले में बहुत ज़्यदा बड़ी है ये रियली बहुत वियर्ड है आशिक गवाई दूसों नॉर्मली एक अडल्ट इनसान के मुँ में 32 दांट होते हैं लेकिन क्या बिलीव करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा लड़का भी मौजूद है जिसके मुँ में 232 दांट मौजूद है इसका नाम आशिक है और इसकी उमर 17 साल है इसके अपने सारे दांटों मुँ और इवन के सर में भी बहुत साथा दर्द रहता है ये अपने काओं के बहुत से डॉक्टर के पास भी गया था लेकिन किसी को इसकी बिमारी समझ नहीं आई ये बिचारा हर वकट शदीद तकलिफ में रहता था और खाना भी नहीं का सकता था पर ये इलाश के लिए एक बड़े शहर के हॉस्पिटल में आया यहां पर डॉक्टर्स ने इसकी दाथों का एक्स रे की लेकिन जब इसकी रेपोर्ट आई तो इसे देकर डॉक्टर भी शौक हो गए आप बिलीव नहीं करेंगे कि इसके मुँ में 232 दांद मौझूद थे असलमी यह लड़का एक बहुती रेर मेडिकल कंडिशन का शिकार था इसे ओटन टोमा कहते हैं इस कंडिशन में इंसान के मुँ के टिशूस इरेगुलरली ग्रो करना शुरू कर देते हैं डॉक्टर्स ने फौरण इसका ऑपरेशन करने का फैसला किया डॉक्टर्स को इस ऑपरेशन में साथ घंटे लगे थे और इवन इन्होंने इस ऑपरेशन के दौरान हैमर्स का भी इस्तमाल किया था अब यह लड़का अपनी नॉर्मल कंडिशन में वापस आ चुका है लेकिन वारहाल इसकी यह कंडिशन रियली टेरिफाइंग थी निहाल बिड़ला दुस्तों दुनिया में पाई जाने वाले जहतर बच्चे बिलकुल नॉर्मल होते हैं लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो के अबनॉर्मल्टीस का शिकार होते हैं निहाल भी इन्ही बच्चों में से एक था जब यह पैदा हुआ था तो बिलकुल नॉर्मल बच्चों की तरह ही लगता था इसे दूसरे बच्चों के साथ खेलना, भागना, दोड़ना और साइकलिंग करना बहुत ज़दा पसंद था लेकिन जब यह 13 साल का हुआ, तो इसे प्रोजेरिया नामी बेमारी लग गई इस बेमारी में बच्चे का जिसम अपनी उमर से 8 गुना ज्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है यह सिर्फ 13 साल की उमर में 40 साल से भी ज्यादा का लगता था हाला कि इसका कत्व इतना ही था जितना नॉर्मल 13 साल के बच्चे का होता है लेकिन इसके जिसम पर जुरियां और ओल्ड एज की सारी निशानिया जाहर हो चुकी थी आहस्ता इसके सारे बाल भी गर गए थे और इसका जिसम बूरा होना शुरू हो गया था ये ना तो खेल सकता था और ना ही साइकल चला सकता था इसने अपनी बिमारी की विला से स्कूल जाना भी छोड़ दिया था ये सिर्फ ड्राइंग कर पाता या पिर सारा दिन इंटरनेट यूज करता था जब ये बचा 15 साल का हुआ तो इसके जिसम में 100 साल के बुड़े इंसान जितनी कमजोरिया आ चुगी थी अनफॉशनेटली 2016 में इस बिचारी की डेथ हो गई थी इसकी ये बिमारी सच में बहुत स्ट्रेंज थी एडालिया रोस दोस्तों दुनिया में बहुत से ऐसे बच्चे मौजूद हैं जो कि अपने अदर डिसेबिलिटीज होने के बावजूद भी बहुत ज़दा स्ट्रॉंग होते हैं ये बिमारी को अपनी कमजोरी नहीं बनने देते और नॉर्मल लोगों से भी कई गुना अच्छी जिन्दगी गुजारते हैं एडालिया भी ऐसी एक बच्ची है इसकी उमर 13 साल है और ये टेकसिस में रहती है ये एक बहुत ही अंच्जूरल डिजीज का शिकार है और इसे प्रोजेरिया सिर्ट्रोम कहा जाता है इस बच्ची की उमर तो 13 साल है और इसके सारे बॉड़ी पार्ट्स का साइज भी 13 साल के बच्चे जितना ही है लेकिन इसका जिसम बिल्कुल बूढ़ा और कमजोर हो चुका है इवन के इसके हाथ पौँँ और चेहरे पर बहुत ज़ूरियां भी पड़ गई है लेकिन ये एक बहुत ही बहादर लड़की है और इस बिमारी के बावाचूद भी ये इस से लड़ रही है ये एक बहुत ही फेमस यूटियोबर है और इसके यूटियोबर पर एक मिलियन से भी ज़्यादा फौलवर्स है ये फ़नी वीडियोज बनाती है और लोग इसे बहुत ज़दा पसंद भी करते है इसके इलावा ये एक बहुत ही अच्छी व्लॉगर भी है इसने अपना निकनेम डिवा रखा है हाला कि इस बिमारी की वज़ा से इसके जिसम में बहुत ज़दा तब्दिलियां आ चुकी है लेकिन फिर भी इसनी होसला नहीं हा रहा ये लड़की वाके ही में बहुत ब्रेव है तो अगर आप मेरे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाते हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं आज के लिए दोस्तों नेक्स वीडियो तक के लिए अल्ला हाफिस